हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV Haryana News.
निर्भया केस के दोषियों की फांसी 22 जनवरी से कुछ दिन और आगे बढ़ सकती है। दरअसल सरकारी वकील ने कहा कि 22 जनवरी को फांसी नहीं हो सकती। सरकारी वकील ने दलील दी कि राष्ट्रपति के पास दया याचिका खारिज होने के बाद भी 14 दिन का वक्त दिया जाना जरूरी है। निर्भया केस के दोषी मुकेश ने डेथ वारंट रोकने के लिए याचिका दायर की हुई है। कल सुप्रीम कोर्ट ने दोषी मुकेश और विनय की क्यूरेटिव पिटीशन खारिज कर दी। उसके बाद शाम को पांच बजे मुकेश ने राष्ट्रपति के पास दया याचिका लगाई। इसके साथ ही मुकेश के वकीलों ने दिल्ली हाई कोर्ट में एक याचिका लगाई कि हमारी दया याचिका राष्ट्रपति के पास लंबित है और जब तक उस पर कोई फैसला नहीं हो जाता तब तक हमारे खिलाफ जारी हुए डेथ वारंट पर रोक लगा दी जाए। आज इसी पर दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई। सुनवाई के दौरान मुकेश के वकीलों ने दलील दी कि जब तक राष्ट्रपति के पास लंबित दया याचिका पर फैसला नहीं आ जाता तब तक फांसी नहीं दी जानी चाहिए। मुकेश के वकीलों की ओर से सुप्रीम कोर्ट के एक पुराने आदेश का हवाला दिया गया, जिसमें कहा गया कि राष्ट्रपति अगर दया याचिका खारिज कर भी देते हैं तभी भी 14 दिन का वक्त दिया जाना चाहिए।